हेलो दोस्तों आप सभी का मेरे चानल में स्वागत है तो आज मैं आप सभी को इस वीडियो में अद्रक और लसन से बने हुई क्रीम बनाना सिखाऊंगी यह अद्रक और लसन की क्रीम बहुत ही असरदार है आपके चेहरे पर से जहाया, डाक स्पॉर्ट, पिंपल्स, आकने स् पिग्मेंटेशन और संटान जैसी प्राबलम को जड़ से खतम करती है यह क्रीम आपके स्किन को बहुत ज़्यादा फैर, ग्लोइंग और रेडियन बनाने की साथ-साथ आपके स्किन पर एक नाचरल ग्लो देगी और आपके चेहरे को बिल्कुल स्पॉटलेस और क्लियर ब बनाना बहुत यहां पर मैं आपको लेस्न का रस बनाना सिखा रही हूं बट ऐसे ही अद्रक का रस भी बनेगा इनका रस बनाने के लिए अप सबसे पहले थोड़ा सा अद्रक ले लीजिए और कुछ कलिया लसन की ले लीजिए लगबग चार से पाच फिर आपको अद्रक लसन को छीलना है और इनको अच्छे से छीलने के बाद आपको इन दोने इंग्लिएंस को कूटना है या आप मिक्सी में एक ग्राइंड भी कर सकते हैं दोनों को और इनको अच्छे से ग्राइंड या कूटने के बाद आपको एक छनने की मदद से इन दोनों को छान लेना है और छानने के बाद आपका अदरक और लसन का रस तयार हो जाएगा और अदरक और लसन के रस के बाद हमें चाहिए Sweet Almond Oil यानिकी बदाम का तेल फिर हमें चाहिए शहद यानिकी Honey फिर हमें चाहिए Castor Oil और अगर आपके पास Castor Oil नहीं है इस क्रीम को बनाने के लिए सबसे पहले आप एक कटोरी में एक चम्मच लेसन का रस ले लीजिए के बाद आप इसके अंदर एक चम्मच अद्रक का रस ले लीजिए और अगर आपने ये दोनों रस एक साथ बनाए हैं तो आप दो चम्मच अद्रकुल लसन करा से एक कटोरी में ले लीजिए अब हमें इसके अंदर आदा चम्मच बदाम का तेल डालना है और अगर आपके पास बदाम का तेल नहीं है तो आप इसको skip भी कर सकते हैं आप मध डालिए उसके बाद आपको इसके अंदर आदा चम्मच कैस्टर ओयल डालना है और अगर आपके पास यह बदा तेल नहीं है तो जैसे कि मैंने पहले बताया आप ओलिव ओयल का भी इस्तमाल कर सकते हैं फिर आपको इसके अंदर एक चुथाई चम्मच शेहट डालना है और फिर आपको इन सारे इंग्रीजियन्स को अच्छे से मिक्स करना है ताके एक स्पूद पेस्ट बने और इन सभी को अच्छे से mix करने के बाद अब हम इसमें last ingredient डालेंगे जो कि है aloe vera gel और यहाँ पर मैंने 2 चमच aloe vera gel डाला है बट अगर आपकी cream जादा creamy और fluffy नहीं हो पा रही है तो आप जादा aloe vera gel भी इसमें डाल सकते हैं और aloe vera gel डालने के बाद हमको सारे ingredients को बहुत अच्छे से mix करना है ताकि हमारी cream बहुत जादा fluffy और creamy बने और सारे ingredients को बहुत अच्छे से mix करने के बाद आपकी ginger और garlic cream यानि की अद्रक और lesson की cream ready है और वो कुछ इस तरह दिखेगी ये cream बहुत ही जादा असरदार है आपकी जाईयों और dark spots को जड़ से खतम करने के लिए ये cream आपकी चेहरे पर से सारे दाग दब्बे खतम करके आपकी skin को बहुत जादा clear बनाएगी और इस cream को store करना भी बहुत ही असान है आप इसको किसी बेयाटाइट कंटेनर में फ्रिज में 15-20 दिन तक store कर सकते हैं तो चलिए अब देखते कि इस cream को कैसे इस्तमाल किया जाए best results पाने के लिए तो इस cream को use करना भी बहुत असान है आपको सिर्फ ये cream थोड़ी सी लेनी है और अपने face और neck पर इसको अच्छे से लगा लेना है और gently massage करना है 10-20 second के लिए और अच्छे से circular motion में massage करने के बाद इसको ऐसे ही रात पर के लिए छोड़ देना है और best results पाने के लिए आपको ये cream दो बार इस्तमाल करनी है दिन में एक सुभा और एक रात को सोने से पहले आज के लिए बस इतना ही और अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो इसे like और share करना ना भूले और आप मेरे चानल को subscribe भी कर सकते हैं आसी बहुत सारी easy और effective home remedies देखने के लिए और subscribe करने के बाद आप उस bell icon को दबाना न भूले मेरे वीडियो की regular और future updates पाने के लिए